नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi news. Monsoon update, Kerala पहुँचा मानसून, Haryana सहित उत्तरी राज्यों में बदला मौसम, जानिए आगे कैसे रहेगा मौसम का हाल। लगातार एक के बाद एक पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से देश के उत्तरी मैदानी राज्यों, खासकर राजस्थान, पंजाब, Haryana व एनसीआर दिल्ली में तेज गति से हवाएँ चलने और अंधड़ आंधी के साथ हल्की बूंदाबांदी की गतिविधियाँ देखने को मिल रही है। आने वाले एक से दो दिनों के बाद उत्तरी मैदानी राज्यों, पंजाब, राजस्थान, Haryana व एनसीआर दिल्ली में एक बार फिर तापमान में बढ़ोतरी दर्ज होने वाली है। जून के प्रथम सप्ताहांत तक फिर से भीषण गर्मी और प्रचंड हीट वेव लू चलने की संभावना बन रही है। मानसून केरल पहुँच गया है। अगले तीन से चार दिनों में मानसून के अरब सागर के कई अन्य हिस्सों, संपूर्ण केरल, तमिलनाडु के कई इलाकों, दक्षिण कर्नाटक, बंगाल की खाड़ी के कई इलाकों, त्रिपुरा, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय व असम में दस्तक देने के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ बनी हुई है। जून के पहले सप्ताह के बाद मानसून कमजोर पड़ने की संभावना बन रही है, जिससे मानसून की चाल कुछ दिनों के लिए रुक जाएगी। जून के दूसरे हफ्ते के अंत में मानसून फिर गति पकड़ सकता है। इकतीस मई के बाद संपूर्ण उत्तर भारत में बारिश की गतिविधियाँ दस दिनों के लिए गायब हो जाएंगी। जून के शुरुआती दो हफ्तों में उत्तर भारत में तेज गर्मी का प्रकोप देखने को मिलेगा। मैदानी राज्यों में विशेषकर Haryana में एनसीआर दिल्ली में मानसून गतिविधियां ठीक तरीके और समय से पहुंच जाएंगी। प्रगति रैली, सीएम मनोहर लाल खट्टर ने सिरसा में दी पाँच करोड़ की सौगात, घोषणाओं की लगाई झड़ी। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने ओडा में आयोजित प्रगति रैली के दौरान सिरसा जिला को पाँच करोड़ रुपए के विकास कार्यों की सौगात दी। मुख्यमंत्री ने ओडा रैली में कहा कि विधायक चाहे उनकी पार्टी का हो या फिर विपक्ष का, लेकिन उन्होंने पूरे प्रदेश में समान विकास करवाया है। Haryana की पूरी जनता को अपना परिवार मानते हुए Haryana एक हरियाणवी एक की भावना को लेकर कार्य किया है। मुख्यमंत्री ने नगर पालिका रानिया ऐलनाबाद और नगर परिषद डबवाली, जहाँ आगामी नगर निकाय चुनाव आयोजित होने वाले हैं, उन्हें छोड़कर सिरसा जिले के लिए घोषणा की है। इसके लिए सिरसा जिले के 50 गांव में 5 से 10 लाख रुपए की लागत से जिम या फिर अन्य खेलों के खेलने की व्यवस्था की जाएगी। मुख्यमंत्री ने ओटू झील के किनारे लगते गांव के किसानों को एक बड़ी सौगात देते हुए एक महीने तक इस झील की मिट्टी उठाने की अनुमति प्रदान करने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि शेरावाली डिस्ट्रीब्यूटरी पर काम शुरू हो गया है, पाँच जून से टेल तक पानी पहुंचेगा। मार्केटिंग बोर्ड द्वारा सिरसा में अट्ठासी करोड़ रुपए की लागत से सतहत्तर नई सड़कों को बनाया जाएगा। उन्होंने स्कूलों की बारह से तेरह मांगों को पूरा करने का भी ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि विकास के सभी कार्य पूरे होंगे, जो भी मांग आएगी उसे पूरा किया जाएगा, पैसे की कोई कमी नहीं है। Haryana में बनाई जाएगी विश्व की सबसे बड़ी ग्लोबल सिटी, 800 इलेक्ट्रिक पब्लिक वाहन भी खरीदेगी Haryana सरकार। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा है कि हम युवाओं को रोजगार योग्य बनाकर स्वावलंबी बनाने में विश्वास रखते हैं और इसलिए हम स्टैंड अप पॉलिसी पर कार्य कर रहे हैं, लेकिन कुछ नेता सिट डाउन पॉलिसी से जनता को बहकाकर उन्हें सब कुछ मुफ्त में देने का वायदा कर रहे हैं। सिट डाउन पॉलिसी समाज के लिए घातक है और लोग अब इस नीति के नुकसान को भलीभांति समझ रहे हैं। मुख्यमंत्री ने यह बात गुरुग्राम में आयोजित प्रगति रैली को संबोधित करते हुए कही। इस दौरान उन्होंने दो 711 करोड़ रुपए की घोषणाएं कर गुरुग्राम वासियों को विकास कार्यों की एक बड़ी सौगात दी। उन्होंने कहा कि अगले छह महीने में गुरुग्राम में 1001 एकड़ में ग्लोबल सिटी बनाई जाएगी, जो सबसे बड़ी ग्लोबल सिटी होगी। गुरुग्राम में ऐसी ग्लोबल सिटी विकसित करने की योजना है जो कि विश्व स्तरीय आइकॉनिक सिटी हो, उसमें सभी प्रकार की वर्ल्ड क्लास सुविधाएं उपलब्ध होंगी। गुरुग्राम में पुराना बस स्टैंड, उसको पांच एकड़ जमीन पर सिटी बस सर्विस के लिए अलग से बनाया जाएगा और सीही गांव में पंद्रह एकड़ भूमि में नया बस स्टैंड बनाया जाएगा। खेलों को बढ़ावा देने के लिए फर्रुखनगर, पटौदी, मानेसर, बादशाहपुर में स्टेडियम के निर्माण के लिए कुल अड़सठ करोड़ रुपए की घोषणा की। मुख्यमंत्री ने घोषणा करते हुए कहा कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में उन स्थानों को छोड़कर जहां नगर निकाय के चुनाव हैं, में 800 इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद कर उन्हें वर्तमान में पेट्रोल डीजल की सार्वजनिक बसों जैसे थ्री व्हीलर इत्यादि से बदला जाएगा। राज्यसभा इलेक्शन, Haryana से बीजेपी ने कृष्णलाल पंवार तो कांग्रेस से अजय माकन Haryana से भरेंगे राज्यसभा के लिए नामांकन। रणदीप सुरजेवाला राजस्थान से भरेंगे नामांकन तो कुमारी शैलजा का नाम नहीं। राज्यसभा चुनाव के लिए भाजपा ने Haryana से पूर्व मंत्री कृष्णलाल पंवार को उम्मीदवार बनाया है। वहीं कांग्रेस ने भी Haryana से अजय माकन को उम्मीदवार बनाया है। राज्यसभा चुनाव 10 जून को होने हैं। पानीपत के गांव मतलोडा निवासी कृष्णलाल पंवार Haryana के परिवहन एवं जेल मंत्री रह चुके हैं। पंवार Haryana एवं भाजपा दलित मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं। देश के कमेरे वर्ग के लिए ताउम्र संघर्ष करने वाले भारत के उप प्रधानमंत्री और Haryana के पूर्व मुख्यमंत्री ताऊ चौधरी देवीलाल की राजनीतिक पाठशाला के विद्यार्थी रहे कृष्णलाल पंवार ने कभी नहीं सोचा होगा कि भारतीय जनता पार्टी की राजनीति उन्हें भारत की राज्यसभा तक ले जाएगी। पंवार को राज्यसभा का टिकट दिए जाने से उनके समर्थकों में खुशी की लहर देखी जा सकती है। अनिल विज का बड़ा बयान, बोले बीजेपी ने सोच समझ कर लिया निकाय चुनाव अकेले लड़ने का फैसला। Haryana में भारतीय जनता पार्टी ने निकाय चुनाव अकेले लड़ने का फैसला लिया है। इस फैसले के बाद Haryana के गृह मंत्री अनिल विज ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। विज ने कहा कि पार्टी ने मिलजुल कर सोच विचार कर यह फैसला लिया है। भाजपा अपने दम पर चुनाव लड़ेगी और निकाय चुनाव में जीत दर्ज करेगी। वहीं अनिल विज ने आम आदमी पार्टी की कुरुक्षेत्र रैली को लेकर कटाक्ष करते हुए कहा कि जैसे हीरे चुन चुन कर यह लोग अपनी पार्टी में भर्ती कर रहे हैं, इससे लोगों को इनकी सच्चाई का पहले ही पता लग गया है। विज ने कहा कि आम आदमी पार्टी का जन्म धोखे से हुआ और धोखे से बनी पार्टी है जो लोगों की समस्याओं का समाधान नहीं कर सकती। अभी पांच राज्यों के चुनाव में जहां चार राज्यों खासकर उत्तर प्रदेश, मणिपुर, गोवा, उत्तराखंड में भाजपा ने जीत का परचम लहराया, पंजाब में परिस्थितियां अलग थी और पंजाब में जो वायदे करके आम आदमी पार्टी सत्ता में आई है, यदि उनमें से कुछ वायदे पूरे कर लिए गए तो पंजाब का हाल भविष्य में श्रीलंका जैसा होगा। पूर्व सीएम हुड्डा का वादा, कांग्रेस सरकार बनने पर 6000 मिलेगी बुढ़ापा पेंशन, किसानों के लिए बनेगा एमएसपी की गारंटी का कानून। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने घोषणा की है कि प्रदेश में कांग्रेस सरकार बनने पर छह हजार रुपए यानी रोज दो सौ रुपए के नोट से बुढ़ापा पेंशन की शुरुआत होगी। किसानों के लिए एमएसपी की गारंटी का कानून बनाया जाएगा।
साथ ही कर्ज नहीं चुका पाने की सूरत में किसानों की जमीन नीलाम नहीं होगी और न ही उन पर आपराधिक केस चलेगा। फसल बीमा योजना प्राइवेट नहीं बल्कि सहकारी कंपनियां करेंगी। पिछड़ा वर्ग में क्रीमी लेयर की लिमिट छह से बढ़ाकर दस लाख रुपए की जाएगी, जिसमें वेतन शामिल नहीं होगा। वे रविवार को फतेहाबाद की नई सब्जी मंडी में आयोजित विपक्ष आपके समक्ष कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। जनसभा को कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष उदय भान, कांग्रेस पिछड़ा वर्ग के राष्ट्रीय अध्यक्ष कैप्टन अजय सिंह यादव, राज्यसभा सांसद दीपेंद्र सिंह हुड्डा, कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष श्रुति चौधरी, जितेंद्र भारद्वाज, वरिष्ठ नेता अशोक अरोड़ा, पूर्व विस अध्यक्ष कुलदीप शर्मा, गीता भुक्कल समेत अनेक कांग्रेस नेताओं ने संबोधित किया। जनसभा को संबोधित करते हुए पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि आज फतेहाबाद में उमड़ी जनता ने बता दिया है कि आने वाला समय कांग्रेस का है। आज प्रदेश का हर तबका बदलाव के लिए बेताब है। नींबू ने दी राहत तो टमाटर ने बढ़ा दी आफत, हर दिन बढ़ रहे हैं भाव। वैसे तो महंगाई दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से सोनीपत सब्जी मंडी में सब्जियों के दामों में गिरावट देखने को मिली है, जिसकी वजह से रसोई में सुगंध और खाने में स्वाद थोड़ा बढ़ गया है। अब तक अंगूर खट्टे हैं की कहावत को चरितार्थ करते हुए नींबू जहां आम आदमी की पहुंच से बाहर हो रहा था, वो भी लगभग तीन गुना कम दाम पर पहुंच गया है। इसके अलावा सब्जियों में सिर्फ एक टमाटर ही है जिसका दाम पिछले कुछ दिनों में बढ़ा हुआ है। बढ़ा भी क्या, लगभग दो गुना हो गया है। टमाटर हालांकि हर सब्जी के तड़के के लिए जरूरी है, इसलिए लोग मजबूरी में खरीद भी रहे हैं। टमाटर की वजह से सब्जियों का स्वाद थोड़ा बिगड़ा हुआ है, अन्यथा अन्य सभी सब्जियों के दाम कम हो गए हैं। दूसरी ओर फलों की बात करें तो फलों के दाम भी पहले से कम हुए हैं। सिर्फ आम, सेब और आड़ू को छोड़ दें तो बाकी फलों के दामों में कमी दर्ज की गई है। पंद्रह दिन पहले जहां तक टमाटर के दाम की बात करें पच्चीस रुपए किलो के भाव थे, वहीं इसके भाव अब बढ़कर पचास रुपए किलो पहुंच गए हैं। सबसे बड़ी वजह दक्षिण भारत में फसल का न होना है। इसी वजह से Haryana पंजाब का टमाटर दक्षिण राज्यों में भेजा जा रहा है। दक्षिण राज्यों में टमाटर की डिमांड भी ज्यादा है और भाव भी। टमाटर के साउथ जाने की वजह से यहाँ सप्लाई कम हो गई है, इसकी वजह से दाम बढ़े हुए हैं। जुलाई महीने में शुरू होगी आईटीआई के दाखिले की प्रक्रिया। राजकीय व निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों यानी आईटीआई में ऑनलाइन दाखिला प्रक्रिया जुलाई महीने के पहले सप्ताह में होने की संभावना है। जिला सिरसा में आठ राजकीय आईटीआई तथा नौ प्राइवेट आईटीआई में दाखिला होने जा रहे हैं। राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान के प्रधानाचार्य लालचंद रेवाड़िया ने बताया कि विभाग द्वारा औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में दाखिला लेने वाले विद्यार्थियों को आवश्यक दस्तावेज तैयार रखने के निर्देश जारी किए गए हैं, ताकि विद्यार्थियों को निकट भविष्य में होने वाले सत्र दो हजार बाईस तेईस के दाखिले के समय दस्तावेजों की वजह से किसी प्रकार की कठिनाई का सामना न करना पड़े। उन्होंने बताया कि औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में दाखिले के लिए विद्यार्थियों के पास Aadhaar card, mobile number, family ID, email ID व मैट्रिक का प्रमाण पत्र, चरित्र प्रमाण पत्र, बैंक अकाउंट की कॉपी होना अनिवार्य है। धर्म नगरी से केजरीवाल का भाजपा को चैलेंज, 2024 का चुनाव खट्टर के नेतृत्व में लड़कर दिखाएं। आम आदमी पार्टी के संयोजक एवं दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि मुझे सबसे अच्छा तब लगता है जब लोग मुझे Haryana का लाल बोलते हैं। Haryana मेरी जन्मभूमि है, जन्मभूमि का कर्जा आदमी सात जन्मों तक नहीं चुका सकता। वे ब्रह्म सरोवर के मेला ग्राउंड में अब बदलेगा Haryana रैली में मौजूद हजारों लोगों को संबोधित कर रहे थे। वहीं उन्होंने कहा है कि नगर निगम के चुनाव में पूरी ताकत झोंक दो, इन सारी पार्टी को उखाड़ फेंको, एक मौका दो, नगर निगम को भी साफ करेंगे झाड़ू से। इसके बाद 2024 में Haryana को भी साफ करेंगे झाड़ू से। उन्होंने भाजपा को चैलेंज किया कि हिम्मत है तो 2024 का चुनाव खट्टर के नेतृत्व में लड़कर दिखाएं। इस अवसर पर राज्यसभा प्रभारी सुशील गुप्ता, अशोक तंवर, निर्मल चौधरी, प्रवीण चौधरी, विशाल खुब्बड़, चित्रा सरवारा आदि मौजूद रहे। केजरीवाल ने कहा कि मुझे राजनीति करनी नहीं आती। दिल्ली में हमने सरकारी स्कूल ठीक कर दिए। आम आदमी पार्टी की सरकार ने दिल्ली में सात सालों के अंदर दिल्ली के सरकारी स्कूल इतने शानदार कर दिए कि इस बार सरकारी स्कूलों के नतीजे निन्यानवे दशमलव सात प्रतिशत आए हैं। भारत के सत्तर सालों के इतिहास में सरकारी स्कूल के नतीजे ऐसे नहीं आए हैं। वहीं दिल्ली में प्राइवेट स्कूलों की फीस सात सालों में हमने बढ़ने नहीं दी है। उन्होंने बताया कि दिल्ली के सरकारी स्कूलों में अठारह लाख बच्चे पढ़ते हैं। एक मौका दे दें, Haryana के सरकारी स्कूल भी बदल दूंगा। केजरीवाल ने कहा कि सात साल में Haryana की भाजपा सरकार ने कितनी नौकरियां दी। दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने बारह लाख नौकरियां दी हैं, जिसका डाटा वेबसाइट पर उपलब्ध है। प्रगति रैली में सीएम खट्टर की सख्त चेतावनी, भ्रष्टाचारियों को किसी भी कीमत पर नहीं छोड़ेंगे, चाहे नेता हो या फिर अफसर। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा है कि उनकी सरकार भ्रष्टाचारियों को जेल भेजने के लिए कृत संकल्प है। अब तक भ्रष्टाचार में संलिप्त 800 लोगों को जेल भेजा जा चुका है, वहीं 300 लोग फरार हैं। उन्होंने जोर देकर कहा कि किसी भी कीमत पर नौकरियों को बिकने नहीं दिया जाएगा और चाहे नेता हो, अफसर व कर्मचारी, किसी को भी भ्रष्टाचार के मामले में बख्शा नहीं जाएगा। मुख्यमंत्री मनोहर लाल रविवार को सिरसा जिला के कस्बा ओढा में पार्टी द्वारा आयोजित प्रगति रैली को संबोधित कर रहे थे। वहीं मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार के ग्राम दर्शन पोर्टल के तहत ग्रामीण जो भी डिमांड भेजेंगे उसे पूरा कर लिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि Haryana सरकार ने पूरे प्रदेश में शहरों में बने रेलवे फाटकों को खत्म करने का फैसला किया है और इसी के तहत पहले चरण में शहरों में बने सभी फाटकों पर ओवर ब्रिज व अंडर ब्रिज बनवाए जाएंगे। मुख्यमंत्री ने माना कि सरकार सबको सरकारी नौकरी नहीं दे सकती, इसलिए पढ़े लिखे युवाओं को स्वयं का कारोबार करना चाहिए, जिसमें सरकार आर्थिक रूप से सहयोग करेगी। साइबर वित्तीय धोखाधड़ी होने पर तत्काल सूचना देने के लिए डायल करें एक नौ तीन शून्य। कुरुक्षेत्र के उपायुक्त मुकुल कुमार ने कहा कि सोशल मीडिया के दौर में बढ़ते साइबर वित्तीय धोखाधड़ी के मामलों को ध्यान में रखते हुए जिला वासियों से अपील करते हुए कहा गया कि वे ऐसे मामलों की तत्काल सूचना देने के लिए केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा चलाई जा रही हेल्पलाइन नंबर उन्नीस सौ तीस यानी एक नौ तीन शून्य पर संपर्क कर सकते हैं। उपायुक्त ने कहा कि पिछले कुछ सालों से लोगों में ऑनलाइन शॉपिंग के बढ़ते क्रेज के कारण अक्सर लोग सोशल मीडिया पर बम्पर डिस्काउंट, लॉटरी या फिर अन्य इनामी विज्ञापनों के झांसे में आ जाते हैं। ऐसे में पहले सुनिश्चित कर लें कि इस्तेमाल में की जा रही वेबसाइट सुरक्षित है या फिर नहीं। अगर संभव है तो कोशिश करें कि ऑनलाइन साइट से सामान मंगवाते समय कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन चुनें, ताकि आपके बैंक और कार्ड डिटेल साइबर अपराधियों के हाथ न लग पाए। उपायुक्त मुकुल कुमार ने कहा कि यदि फिर भी किन्हीं कारणों से आपके साथ किसी प्रकार की साइबर धोखाधड़ी होती है तो आप सबसे पहले हेल्पलाइन नंबर उन्नीस सौ तीस डायल करें और अपनी शिकायत को साइबर क्राइम रिपोर्टिंग पोर्टल पर दर्ज करें। अब केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा उन्नीस सौ तीस हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है।
बेरोजगारों के लिए गुड न्यूज, Haryana में ग्रुप डी और सी के पदों पर बम्पर भर्ती की तैयारी, Haryana एसएससी ने मांगा ब्यौरा। Haryana के विभिन्न विभागों से एक बार फिर Haryana स्टाफ सिलेक्शन कमीशन को ग्रुप सी और ग्रुप डी के खाली पदों की डिमांड जल्द से जल्द भेजने का आदेश जारी हुआ है। अर्थात भर्तियों का इंतजार और प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। इसी बीच कमीशन कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी सीईटी परीक्षा कराने की तैयारी में है, जिसको लेकर होमवर्क पूरा हो चुका है। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खुद आला अफसरों की बैठक में भर्ती प्रक्रिया में तेजी लाने का आदेश दे चुके हैं। कुल मिलाकर अब स्पष्ट कर दिया गया है कि दो सप्ताह के अंदर अंदर उनके यहाँ पर ग्रुप सी और डी पदों की डिमांड भेजी जा सकती है। खास बात यह है कि लिपिकीय वर्ग अर्थात ग्रुप सी के लगभग पच्चीस हजार पदों की जानकारी आयोग के पास अभी तक आ चुकी है। पंजाब में सिद्धू मूसेवाला की हत्या, अब गैंगवार की आशंका, लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने ली जिम्मेदारी, बम्बिहा ग्रुप बोला दो दिन में बदला लेंगे। मशहूर पंजाबी सिंगर शुभदीप सिंह उर्फ सिद्धू मूसेवाला की हत्या के बाद पंजाब में गैंगवार की आशंका बढ़ गई है। मूसेवाला की हत्या की जिम्मेदारी कुख्यात gangster group Lawrence Bishnoi gang ने ली है। बिश्नोई गैंग और उनके साथ ही कनाडा गैंगस्टर गोल्डी बराड़ ने कहा है कि हमने मोहाली में कत्ल किए गए विक्की मिड्डू खेड़ा की हत्या का बदला लिया है। वहीं अब गैंगस्टर दविंदर बम्बिहा गैंग भी सामने आ गया है। उन्होंने कहा है कि दो दिन के भीतर हम इसका बदला लेंगे। सिद्धू मूसेवाला का रविवार शाम को करीब साढ़े पांच बजे ताबड़तोड़ गोलियां मारकर मर्डर कर दिया गया था। उस वक्त सिद्धू अपने दो साथियों के साथ थार जीप से जा रहे थे। हमलावरों ने एक गाड़ी से उनका पीछा किया, फिर दो गाड़ियों ने सामने से आकर थार को घेरा, फिर ए के फोर्टी सेवन समेत तीन हथियारों से ताबड़तोड़ गोलियां चलाई गई। पूरी घटना को इस कदर रेकी कर अंजाम दिया गया कि मूसेवाला थार की ड्राइविंग सीट से हिल तक नहीं सके, जिससे मूसेवाला के मौके पर ही मौत हो गई। सिद्धू मूसेवाला गैंगस्टर के निशाने पर थे। इसके बावजूद शनिवार को पंजाब सरकार ने उनकी सुरक्षा घटा दी। उनके पास दो ही गनमैन रह गए थे। सुरक्षा को लेकर मूसेवाला भी चिंतित थे। इसको लेकर अब पंजाब सरकार पर सवाल खड़े हो रहे हैं। सिद्धू मूसेवाला का 11 जून को बर्थडे था, इससे पहले उनकी हत्या हो गई है। मूसेवाला उन्नीस सौ तिरानवे में जन्मे थे, अभी वह अविवाहित थे। मूसेवाला अक्सर अपने गीतों से विवादों में रहे। उन पर गन कल्चर को बढ़ावा देने का भी आरोप था। भारत की प्रमुख मंडियों में आज का सरसों का भाव क्या है उसका विवरण दिया गया है। इस लिस्ट में आपके साथ लगती मंडी में आप अपनी सरसों बेच सकते हैं, वो भी अच्छे भाव में। सरसों का भाव सभी मंडियों में अलग अलग रहता है, इसलिए आप दी गई लिस्ट में मंडियों में आज के ताजा भाव यानी 30 मई 2022 के ताजा भाव जानेंगे। सबसे पहले बात करते हैं सिरसा मंडी की। सिरसा में सरसों का ताजा भाव छह हजार सात सौ साठ रुपए रहा। हिसार मंडी की बात करें तो छह हजार सात सौ चालीस। आदमपुर मंडी में सरसों का ताजा भाव छह हजार सात सौ पचास रहा। रेवाड़ी में सरसों के ताजा भाव की बात करें तो छह हजार सात सौ पचास। ऐलनाबाद मंडी में सरसों के ताजा भाव छह हजार सात सौ पचास। जयपुर मंडी यानी राजस्थान की मंडी की बात करें तो छह हजार तीन सौ अस्सी। श्री गंगानगर जो कि राजस्थान मंडी है छह हजार चार सौ बीस का भाव रहा। और राजस्थान की चिड़ावा मंडी की बात करें तो सरसों का ताजा भाव छह हजार चार सौ चालीस रुपए रहा। यहाँ पर सरसों का भाव समय समय पर अपडेट होता रहता है।
राजस्थान के सात जिलों में आंधी बारिश का अलर्ट, 24 घंटे में बदलेगा मौसम। जून के पहले सप्ताह में राजस्थान को तरबतर करेगा प्री मानसून। अगले 24 घंटे में जयपुर और भरतपुर संभाग के सात जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इनमें अलवर, दौसा, करौली, धौलपुर, सीकर, सवाईमाधोपुर और झुंझुनू जिला शामिल है। इन जिलों में धूल भरी आंधी के साथ बौछारें पड़ सकती हैं। दूसरी ओर केरल के रास्ते मानसून ने तीन दिन पहले यानी रविवार को दस्तक दे दी है। इससे राजस्थान में भी वक्त से पहले मानसून की एंट्री की संभावनाएं बढ़ गई है। वैसे तो बीस जून तक बांसवाड़ा के रास्ते मानसून के राजस्थान में प्रवेश करने की संभावना है। वहीं 30 जून तक पूरे प्रदेश में बारिश के आसार हैं। इसी बीच यह भी संभावना जताई जा रही है कि हवा की रफ्तार अनुकूल रही तो मानसून 17 जून तक प्रवेश कर सकता है। जयपुर मौसम विभाग के अनुसार राजस्थान में मानसून 20 के बजाय 17 जून को ही एंट्री ले सकता है। अगर ऐसा हुआ तो यह पांच साल में अब तक सबसे तेज एंट्री होगी। अगले 24 घंटे में प्रदेश में एक बार फिर मौसम में बदलाव हो सकता है। जयपुर और भरतपुर संभाग के अलवर, दौसा, करौली, धौलपुर, सीकर, सवाईमाधोपुर और झुंझुनू में धूल भरी आंधी के साथ साथ बारिश हो सकती है। इकतीस मई के बाद प्रदेश में एक बार फिर मौसम शुष्क रहेगा। इस दौरान अधिकतम तापमान की बात करें तो 43 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi news. नमस्कार।